निमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपने चैनल भेवानी हल चलो खबरों के संग में मैं हूं बनुस्कमार आईए सबसे पहले डालते हैं एक नजर आज की हेड्लाइन्स पर जिले में बुद्धवार को 60 कोर्ना पोजिट्व हुए ठीक मिले 17 कोर्ना पोजिट्व नई केस शहीदी दिवस पर राव तुलारांग को पुस्प अर्पित करके किया याद महंगाई ने बिगाड़ा रसोई का स्वा गरीब परिवारों पर पड़ा बढ़े हुए दामों का बोज सीवर लीकेज लाइन से परिशान छेतरवासियों की नारे बाजी आधिकारे का गहराव करने की दीचेता हुनी बाजपा सरकार की मर्दूर करमचारी वे किसान विरोधी नीतियों के विरोध में केंद्रे ट्रेड यूनियन्स वे करमचारी संगटनों ने मनाया राष्ट्वयापी विरोध दीवस शहिदी दीवस को उपलक्स में विधाय घनिशाम सर्राव ने सक्टर 21 में किया पोधारो पर और अब खबरे विस्तार से बुद्वार को भिवानी में जहां 17 कोरोना पोजिटिव केसे सामने आए वही 60 कोरोना पोजिटिव ठीक भी हुए अब तक आए कुल 2510 केसे में से 214 ठीक होकर अपने घर पहुँच चुके हैं अब जिले में 390 एक्टिव केसे बचे हैं बुद्वार दोपहर बात तक 500 सेंपल्स ले स्वास्तिव भाग के टीम द्वारा जांच के लिए बेजे गए बिवानी जिले में बीती रात को 17 कोरोना पोजिटिव केस सामने आए हैं तथा जिले में बुद्वार को 60 कोरोना पोजिटिव ठीक भी हुए हैं 17 में से 2 रामगंज मोहला 13 वर्षी लड़की वर 40 वर्षी महिला है एक सिविल सर्जन कार्याले से 47 वर्षी व्यक्ति है एक किरती नगर से 27 वर्षी व्यक्ति एक जमाही रोड से 30 वर्षी महिला तीन बाग कोठी से 37 वर्षी महिला 14 वर्षी लड़का वर 16 वर्षी लड़क तथा 26 वर्षिये व्यक्ति है एक दुरगा कलोनी से 29 वर्षिये व्यक्ति एक किस्ना कलोनी से 53 वर्षिये व्यक्ति तथा एक बहल से 32 वर्षिये व्यक्ति है अब तक जिले में कुल 2510 कॉर्णा पोजिटिव हो चुके हैं जिसमें से 214 लोग ठीक भी हो चुके हैं अब जिले की है अगर किसी भी वेक्ति को जुकाम बुखार या गले की तकलिफ होती है तो तुरंत डोक्टर से संपर करके अपनी जांच अवश्य करवा हैं जिले के अगर नेक संगठनों द्वारा शहीदी दिवस के अवसर पर स्थानिय नेहरू पार्क स्थेच शहीद समारक पर सुरीश शैनी रमेश टॉक ने बताया कि रावतुलाराम पर्थम भारतिय सवतेंतरत संग राम के परमुख नेताओं में से एक थे उन्हें हर्याना राज्या में राजनायक माना जाता है विद्रोकाल में हर्याना के दक्षिन पस्चिम इलाके में संपूर्ण बेस्टिस हक अकूमत को एस्थाई रूप से उखाड फैकने तथा दिल्ली के एतियासिक शहर में विद्रोही सैनिकों की सैन्न बल धन युद्ध सामगरी से सहता प्रदान करने का स्रे रावतुलाराम को जाता है इस अवसर पर कामरेर ओम प्रकार्स स्वरीश सैनी रमेश टाक रामकुम अधनों दुवारा आज उनको पुसर्पी करके स्वर्दान जली दी गई है उन्होंने अपने देश के लिए अपनी जान निचावर कर दी और जितने भी आज हम खुले में सास ले रहे हैं यह हमारे वीर सैनिकों की साधत का ही प्रिणाम है और हम उनको सत सतनों बन करते हैं आज महान सवतंतरता सेनानी राव तुलाराम की का साधत दिश है उन्होंने देश की जनता के लिए अंग्रेज सामराज जवाद के खिलाब एक अटूट लडाई दड़ी और सबसे पहले उन्होंने इस आंदोलन की का स्री गिड़ेश किया था उन्होंने जनता को स्वाधी बनाने के लिए और देश मां अपने लोग खुद नेरे ले अपनी खुद सरकार हो इस बात के लिए सोसनकारी अंग्रेजों को बाहर निकालने मां अपनी कुर्बानी दी है आज हम लोग उनको याद करते हैं और इसलिए याद करते हैं कि वो दुबारा से सामराजवादी दुनिया को दुबारा से वर्ल्ड बैंक, इंटरनेशनल मॉनेटरी फरंड और वर्ल्ड ट्रेड और्गेनाइजेशन के तहट लूटने दुबारा आ रहे हैं और उनी के तहट तमाम कानून और जो नीतियां अमारी बदलाव किया जा रहे हैं किसान और मजदूर पर इस उप्लक्स में हम सभी लोग इकठे हुए हैं और मैं युवाओ को यही संदेश देना चाहता हूं कि नसे से दूर रहे और इनके नक्षे कदम पर चलें इन दिनों सब्जियों के दाम दिन प्रति दिन बढ़ते ही जा रहे हैं कुछ सब्जियां तो पेट्रोल और डीजल से भी अधिक असी से सो रुपे प्रति किलो के हिसाब से बेची जा रही हैं ऐसे में आम आदमी के लिए रिसोई गर का बज़ट बिगड कर रह गया है वहीं बढ़े हुए दामों से दुकानदार और ग्रहक दोनों ही प्रभावित नज़र आए महंगाई के बारे में दुकानदारा का कहना है कि आज जिस प्रकार से सब्जियों के दामों में उतार चढ़ाओ हो रहा है ऐसे में सब्जिया एक दिन गरीब परिवारों और आम आदमी के लिए ताजा और हरी सब्जिया खाना मातर एक सपना बन कर रह जाएंगी आज हर रोज बढ़ रहे सब्जियों के दामों से आम आदमी परिशान है गरीब वर्क के लोग भी इससे परिशान है सब्जियों के दाम आज पेट्रोल डीजल के दामों से भी आगे निकल कर आस्मान छू रही है और सब्जियों के दामों के बढ़ने का असर बाजारों में ग्रहकों पर भी पढ़ रहा है दामों की बढ़ोतरी के कान आज ग्रहकों के संख्या में इसका भारी कटोती देखी जा रही है इसके कान आम आदमी पर आज बड़ी हुई सब्जियों के दामों का असर बना हुआ है अब आज रखड़ी आगर देखी बड़ी शिर्फी किलो हरी आल्लू 35 अबरी बादमी के दिम्यर चर अल्लू थे अर प्याज इनकी चटनी बना लिन दे आज इन एक दाम आशमान चुरी तेल का दो पुछ है ना तेल उस्ता गड़ा कमारा सब्जी उस्ता गड़ा कमारा कर देखोव देखोब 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 पर जना पोजिन दे उसका साथ तवर दे मूरे का जरे पानी आया करदा उसका वजया करदे़ इल कोई सब्जी नहीं है नदी बाई नगर के सेक्टर 21 में नगरविदाय गंस्याम सराफ ने प्रबुद नागरिकों के साथ मिलकर शहीदी दिवस के उपलक्स में पोदारोपन कर उन्हें स्रदान जिली दी उनका कहना था कि शहीदों के नाम पर हम सब पोदारोपन कर उन्हें सच्ची सरदान जिली दे अपने वातावरन को भी स्वच बना सकते हैं और पोदों का भी अच्छी तरह से ध्यान रख सकते हैं बुदोर को सेक्टर 21 स्थित नेकिराम पार्क में विधाय घंशाम सरण जराफ और नगर के परबुद नागरिकों ने पोदारोपन किया इस वसर पर विधाय घंशाम सरण जराफ ने कहा कि यदि हम अपने सहीदों के नाम पर पोदारोपन करते हैं तो यह उनके लिए सच्ची सरदानजली होगी उन्होंने कहा कि हम सब को अपने बुजर्गों परीजनों के नाम पर पोधरोपन करके पर्यवान को स्वच बनाना होगा वहीं उन्होंने कहा कि नागरिक पोधरोपन के बाद उस पोधे का पालन पोशन करके उस पर नेम प्लेट भी लगवा सकते हैं वह उन्होंने शहीदों के बलिदान की विस्तार से जानकारी भी दी परकार से यह शहीदों के नाम से हैं वरक्ष लगा रहे हैं इसमें प्रतेक बोद्दे का एक एक दो दो वह अभिवाक होगे हैं जो अपने बुज़ुर्गों की नाम की प्लेट लगाए या अपने कोई समानित सहीद की प्रत्मा वह नेम प्लेट लगाएं जिस से इस छेतर के सभी पोद्दें विक्सितों और उनके लिए एक एक पोद करते हैं इसके पिछे से रजवाय जा रहा है जो पूराने वाटवक्स पे जल की फिडिंग करता था आज कल इस रजवाय का कोई अर्थ नहीं रह गया क्योंकि आगे भी बंद है और इस साइड में भी तो इसको पर हम एक अप्छी सड़का निर्मान करवाने जा रहे हैं को कि जो वन विवागने पैसे मंगे थे वे पैसे उनको लोट कर दिये गए हैं और कुछी समय के बाद इस पर सड़क का निर्मान सुरू हो देगा और पूरा सहर जो आपको लगता है कि अभी छेतर में काम नहीं हो रहा है वो सारे काम एकदम से बज़ट में लिए जाएंगे और सब को पुर्ण करवाने के लिए हम कटी बाता हैं स्थानिय महराना प्रताप कोलोनी में स्थित वार्ड नमबर आठ की गली नमबर एक के निवासी सिवरेज लिकेज की समस्या से भारी रूप से परिशान नजर आए उनका कहना था कि दूशीत पानी से उनका जीना दूबर हो गया है इस समस्या को ले उन्होंने अपना रोज जताते हुए जम कर नारे बाजी की और लिकेज को ठीक करवाने की मांग भी की इस बारे में छेतर वासी मास्टर दिनेश परमार शाधुराम संदेव हर्श परताब परमार ने संविक तरूप से बताया कि उनके छेतर में छे माइने से सीवरेज लाइन लिकेज की समस्या बनी हुई है इसके लिए उन्होंने आला अधिकारी को भी लिखित में अवगत करवाया था लेकिन आला अधिकारी हर बार उन्हें गुमरा कर रहे हैं लाइन लेकेज आज तक ठीक नहीं हुई है इस दूसित पानी के चलते लोगों को बीमारियों का डर सता रहा है आजकल बदलते मोसम में डेगू, चिकनगुनिया, मलेरिया, आधि बीमारिया फैल रही है छेतरवाशी ने रोज प्रकट करते हुए कहा कि अगर जल्द ही उक्त समस्या का समाधान नहीं हुआ तो वो शड़कों पर उतर कर अधिकारियों का घेराव करेंगे हैं और उनके जिला ये कमिटी पार्षद को भी हम कई बार कह चुके हैं बस खाली जूटिया सोसनों के अलावा में कुछ नहीं मिल रहा है हम इन समस्याओं से गरस्त हो चुके काफी दिनों से अब हमारा एकी रस्ता रह रहा है रस्ता जाम कर रहा है परसासन से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि इस समस्याओं की तरफ द्यादे हैं हमने नारिबाजी ये शीवर को लेगर कि यहां पर एक महीने से कंप्लेंग करवा रखिया कोई भी आया निये चेक करने के लिए और जिससे की सारे यहां पर जितने घर हैं वा पर सभी बच्चे डेंगू से प्रभावित हो रहे हैं ये एक महीने से आरही है कंप्लेंग बहुत सारी करवाई हैं पर किसी ने ध्यान ने दिया अभी तर केंद्रिय ट्रेड यूनियन और करमचारी फेडरिशन के आहवान पर मजदूर करमचारी वेकिसान विरोधी कानूनों के खिलाफ स्थानिय सुरेंदर सिंग पार्क के सामने अनेक संगटों ने मिलकर प्रदर्शन किया अपना अक्रोश जताते हुए इन जन प्रतिनीदियों ने तैसिलदार भीवानी के मादियम से रास्ट्रपती के नाम एक ग्यापन भी बेजा विरोध सभा को संबोधित करते हुए टेर्ड यूनेंस वा करमचारे नेताओं ने कहा कि केंदर में साशित भाजपा सरकार ने देश के मजदूरों किसानों के खिलाब हमलावर रुख अपना रखा है इसमें मार्च महीने से पहले ही विरोध गारी अपने अब तक के सबसे उचे सतर पर थी ऐसे में संकट में फसी जनता के विभिन तबकों को रहत देने की बजाए केंदर सरकार मजदूर किसानों के अधिकारों को खतम करने पा आमादा है वहीं उन्होंने मांग की है कि संसद के इसी सतर में पारित किये गए खेती वे किसानों से जोड़े तीन विरोधी हैं इन्हें ऐस्विकरत किया जाए वे संसद को वापिस लोटाया जाए सावजनिक छेतर के निजी करन पर रोक लगे रेलवे, कोईला, बैंक, बीमा, बिजली, परिवहन जैसे छेतर में निजी करन के उठाए गए कदमों को वापस लिया जाए सभी बेरोजगार को स्थाई वर संबान जनक रोजगार परदान किया जाए अब आपने पीपडी के इंदर तीन द्यदेश की बात है, सरकार जोने बजाए बात करने के पारलेमट में, राजवेशभा में, राजवेशभा में जूत मारे की बार काट दिये और विदे एक पास कर दिया, आज किसान अंदोन करता है तो सरकार लाटी गोड़ी चलाती है मजदूर हमारे मंदूर का मजदूर है, चाहे बहुनर मान के मजदूर है, चाहे हो हिंदूर्स्तान की फ्यक्टियों में मजदूर काम करते हैं, क्रोना की आड़ में, हिंदूर्स्तान की सरकार क्रोन रुपे खाएगी देश में बार्तबंद नावान किया था, उसी का रिमाइंडर का तोर पास देश सितम्बर को ये सयुक ट्रेड यूनियन की तरफ से प्रोग्राम की अधार है, सरकार के मान किलारी है जो जनता के पैसे से देश का अंदर जो सारवजनी को दोगोने थे, प्रेल वे हो, अवाई या तराज का हो, या दूसरे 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 नहीं ऐखनी जूत्पाद के जो साधन हो, प्रेड रूलियूम हो, उन सब को सरकार, करोणा की आड में उनको सब को बेचना लग रही है, आज का ये जो ग्रोध परदुशन है, पूरदेश में जो तमां जो ट्रेड पूरे देश में अलग अलग बोर्ड हैं जिनके अंदर आज के अलग अलग मुझदूरों के लिए वेलफेर बोर्ड बने वी हैं उनका पैसा भी अगर भडा लें तो लग बगशे सवाल लाख करोड के लग वो पैसा बनता है समाजिक सुरुक्षा कोड के देज जरकार ने ये वस्ता कर ली कि तमाम जो बोडों के अंदर जो पैसा है उस पैसे को सेंट्रलाइज जरकार करना चाहती है मुझदुरों को जो सुवी दाएं जो बेनिफीट जो पहले मिल रहे थे और अब जाने से पहले एक नजर आज की हैडना इस पार जिले में बुद्धवार को साथ कोड़ना पोजिटिव हुए ठीक मिले सतरा कोड़ना पोजिटिव नई केस शहिदी दिवस पर राव तुलारां को पुस्प अर्पित करके किया याद महंगाई ने बिगाड़ा रसोई का स्वाथ गरीब परिवारों पर पड़ा बढ़े हुए दामों का बोज सीवर लिकेज लाइन से परिशान छेतरवासियों की नारे बाजी आधिकारे को गहराव करने के दीच एता होनी भाजपा सरकार की मर्दूर करमचारी वह किसान विरोधी नीतियों के विरोध में केंद्रे ट्रेड यूनियन्स वह करमचारी संगड़नों ने मनाया राष्ट्रवापी विरोध दिवस शहिदी दिवस को उपलक्स में विधाय घंशाम सर्राव ने सक्टर 21 में किया पोधारों पर हमारे संग्मिन बसेतना यगलेंग के लिए देखते रहेगा आपका अपने चैनल भिवानी हल चल झाल